ओके गाइस, इस लेक्चर के अंदर जो है हम लोग देखेंगे कि लैब के अंदर जो है यानी कि हमारा जो वर्चुअल एनवायरनमेंट है उसके अंदर हम ऑपरेटिंग सिस्टम सर्वर्स हो गए या अदर हमारे विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं उनको कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि जो भी आपकी इमेजेस हैं उसको सी ड्राइव पे ना रखें। सी ड्राइव पे रिकमेंड इसलिए नहीं कर रहा हूं रखने के लिए क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो सी ड्राइव पे जाता है। सी ड्राइव पे क्या होता है कि इनमें जो भी हम हार्ड डिस्क वगैरह एलोकेट करेंगे तो आपका जो सी ड्राइव है वो ऑक्यूपाई हो जाएगा, और अगर आपका सी ड्राइव के अंदर स्पेस कम हो जाएगा तो आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है आपके फिजिकल मशीन का वो स्लो हो जाएगा, राइट। तो इसलिए आपको जो है पहले ये ध्यान रखना है कि आपको जो है अपने जो भी सी ड्राइव को छोड़ के जो भी ड्राइव है आप वहां पर अपनी इमेजेस रखें, एक फोल्डर बना लें हाइपर we के नाम से या वर्चुअल के नाम से, जो भी आपको बनाना है उसके अंदर ही सारे इंस्टॉलेशंस वगैरह करें, राइट। सो अब जो है यहाँ पे सबसे पहले हम Server installation करके देखेंगे। तो Server installation करने के लिए आपको यहां पर क्लिक करना है न्यू पे। अब न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहां पे वर्चुअल मशीन पे क्लिक करना है। वर्चुअल मशीन क्लिक करने के बाद यहां पर आपके पास में आएगा, इसमें आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहां पर जो भी आपको सर्वर का नाम देना, तो यहां पे मैं दे देता हूं से फॉर एग्जांपल आपका एस वी आर वन कर देते हैं हम लोग। एस वी आर वन कर दिया तो you can see यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इसकी जो मशीन की जो लोकेशन है वो आपके सी के अंदर जा रही। तो आपको क्या करना है, इसको टिक करना है और टिक करने के बाद ब्राउज पे क्लिक करके, जैसे कि मैंने यहाँ पर डी ड्राइव के अंदर बना के रखा है तो डी ड्राइव में मैंने हाइपर के नाम से बना के रखा है, मैं इसको सेलेक्ट करता हूं और यहीं पर इसको सेलेक्ट करके आगे बढ़ लेते हैं। तो आपको इस तरह से करना है, इस पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहां पर आपके पास में आता है जनरेशन वन एंड जनरेशन टू। तो अगर आप जनरेशन वन के अंदर करेंगे तो डेफिनेटली आपके पास में इश्यूज आएंगे, because ये सर्वर है तो आपको इसके अंदर जो है आपको जनरेशन टू में करना पड़ेगा, लेकिन कुछ चीजों में आपको एरर्स आएंगे। अगर आपके पास में जो आपका ऑपरेटिंग आपका जो कंप्यूटर है वो अगर उसका जो आपका बायोस है वो आपका अगर पुराना है तो आपको जो है जनरेशन वन सेलेक्ट करना पड़ेगा सर्वर के केस में भी। लेकिन अगर आपका जो बायोस है वो अपडेटेड है, यू ई एफ आई है, तो यानी कि एक नया आपका जो बायोस सिस्टम है अगर वो है तो आपको जनरेशन टू करना पड़ेगा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, कैसे चेक करेंगे? जब भी आप अपने सिस्टम को रीबूट करेंगे तो आप जो है अपना बायोस के अंदर जाके एफ टू या आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग देखना, जैसे हम स्टार्ट करते हैं वहां पे कुछ टैब आपकी जो है फंक्शन की लिख के आती है, press F one to visit bio या एंटर बायो, है ना, इस तरह का लिखा होता है। मैं आपको दिखा देता हूं आपको दोनों में डिफरेंस क्या है। तो अब अगर मैं यहाँ पे गूगल पे जाता हूं, गूगल पे जाके अगर मैं यहाँ पे दिखा देता हूं, से फॉर एग्जांपल कम हम सीधा लिख देते हैं बायोस, ठीक है, बायोस करके, sorry not BIOS, it's not BIOS, बायोस कर लेते हैं या फिर कंप्यूटर बायोस कर लेते हैं, जो भी आपको करना है ना। कंप्यूटर बायोस करके अगर मैं यहाँ पे इमेजेस में जाता हूं तो यू कैन सी अगर आपके पास में इस तरह का स्क्रीन आ रहा है बायोस का, तब तो आपको जनरेशन वन पे जाना पड़ेगा। लेकिन आपका इस तरह का नहीं, आपके पास में डिफरेंट ग्राफिकल आ रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूं, अगर मुझे दिख जाए तो एडवांस वाला, या यहाँ पर कहीं दिख जाए तो लेट मी सी, ओके ये रहा है ना, आ, इस तरह का आपको मिल रहा है, या फिर जो है आपको लेटेस्ट वाला मिल रहा है देखने को, इस तरह का कुछ देखने को मिल रहा है। यू कैन सी इसमें आपके पास में थोड़े से लेटेस्ट होते हैं। लेट मी सी एग्जैक्टली अगर मुझे कहीं पे मिल जाए, या हम कर देते हैं लेटेस्ट, ऐसा करके कर लेते हैं। तो ये देखो, ये वाले जो है आपके पास में, अगर इस तरह का बायोस आपको देखने को मिलता है जिसमें थोड़े से ग्राफिक फीचर्स आपके एडवांस है compare to the old one, right. दोनों में यहाँ पे ये कंपैरेटिव देख सकते हो, राइट। तो यहाँ पे जो यू कैन सी ये आपका पुराना वाला है तो जनरेशन वन इस तरह के लिए आपके पास में देखने को मिल रहा है बायोस के अंदर, तो आपको जनरेशन टू सेलेक्ट करना है। तो अभी मेरा वाला जो है वो लेटेस्ट वाला है, तो मैं यहाँ पे कर देता हूं जनरेशन टू को सेलेक्ट, राइट। तो मैं यहाँ पे जनरेशन टू करूंगा और इस पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहां पर आपको एलोकेट करनी होती है रैम। अब आपको पता होना चाहिए आपके पास में रैम कितनी एलोकेटेड है, आपके पास में फ्री है, तो कैसे चेक करेंगे? आपको ये जो टास्क बार है इस पर राइट क्लिक करना है, यहां पर आपके पास में जो है टास्क मैनेजर होगा। टास्क मैनेजर पे जाएंगे, परफॉर्मेंस पे जाएंगे, तो यहां पर यू कैन सी आपका सीपीयू कितना यूज हो रहा है ये दिखता है, मेमोरी कितनी अवेलेबल है, तो यू कैन सी मेरे पास अभी जो है 12.5 जीबी रैम जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। अगर ये इतनी अवेलेबल नहीं होती तो डेफिनेटली नहीं कर सकते। अच्छा, एक और चीज, अगर आपको वर्चुअल को इंस्टॉल करने में दिक्कत आ रही है तो आपको यहां पे ना सीपीयू के अंदर जाके देखना है वर्चुअलाइजेशन एनेबल्ड। अगर आपका यहां पे डिसेबल आ रहा है तो आपको अगेन बायोस के अंदर जाना है, बायोस के अंदर जाके आपको जो है ना वर्चुअल एनवायरनमेंट या फिर जो है आपके पास में वर्चुअल टेक्नोलॉजी, इस तरह का एक फीचर होगा, है ना, उसको आपको सर्च करना है, अपने बायोस के अंदर देखना है कहां पर है, उस फीचर को आपको जो है अपडेट कर, उसको एनेबल कर देना है। डिसेबल होगा उसको एनेबल कर देना है। अगर आपका एनेबल है तो यहाँ पे एनेबल लिख के आएगा, अगर डिसेबल है तो आपको पहले बायोस में जाके एनेबल करना पड़ेगा और उसके बाद आपको इसको यहां से जो है इंस्टॉल करेंगे। उसके पहले अगर आप एनेबल नहीं है तो डेफिनेटली आप कोई भी आपका वर्चुअल एनवायरनमेंट इसमें डाउन नहीं कर पाएंगे इंस्टॉलेशन, है ना, वर्चुअल टेक्नोलॉजी आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं होगी। तो मैं यहाँ पे टू जीबी एलोकेट करता हूँ, ये one G B, one zero two four, one G B होता है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ टू जीरो। अब यहाँ पे हम कर लेते हैं से फॉर एग्जांपल इतना, और ये यूज डायनेमिक वाला जो है मैं चाहता हूं इसको इतनी ही मेमोरी इस्तेमाल करने को मिले, इससे ज्यादा नहीं। तो मैं यहाँ पे इसको टिक को हटा देता हूं और इस पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे ये जो है आपका पूछ रहा है कि कौन सा नेटवर्क अडेप्टर आपको कनेक्ट करना है, तो मैं अभी यहाँ पे छोड़ रहा हूं बिकॉज आपको मैंने अभी तक बताया नहीं है, ये बाद में हम कनेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहां पर पूछ रहा है कि create a virtual hard disk या फिर ऑलरेडी आपके पास में वर्चुअल हार्ड डिस्क है। तो अब हमारे पास जो है यहां पे वर्चुअल हार्ड डिस्क हमें क्रिएट करनी है बिकॉज हमारे पास नहीं है। और यहां पे साइज पूछ रहा है कितना साइज आप उसको देना चाहते हैं, तो मैं थर्टी जीबी जो है वो देने वाला हूं यहां पे, ताकि वो बन सके वर्चुअल हार्ड डिस्क। तो मैंने यहां पे यू कैन सी ये मेरा ड्राइव जो है बिल्कुल उसी के अंदर ही बन रहा है, ठीक है। और यहां पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूं। अब पूछ रहा है यहां पे install an operating system later, बाद में करना चाहते हैं या अभी आपके पास में ऑपरेटिंग सिस्टम अवेलेबल है। तो मैंने क्या करना है, यहां से ब्राउज करना है बिकॉज मैंने यहां पे डाउनलोड करके रखी है मेरे पास में आईएसओ इमेजेस। सो मैं यहां पे सर्च कर लेता हूं, मेरा MC not in E drive में है I think, M C S A I S O images. तो यहां पर यू कैन सी मैंने windows Server 2016 का आईएसओ इमेज डाउनलोड करी हुई है और उसको हमने ओपन करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ये आपकी सारी डिटेल आ गई, फिनिश पे क्लिक करना है, राइट। तो यू कैन सी यहां पर हमारे पास एस वी आर वन जो है वो इंस्टॉल हो गया है, लेकिन अभी इसका इंस्टॉलेशन नहीं हुआ, ये सिर्फ क्रिएट हुई है वर्चुअल मशीन। अब हमने क्या करना है, इस पे राइट क्लिक करना है और इसको कनेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे हम अब कनेक्ट पे क्लिक करेंगे इस तरह के आपके पास में स्क्रीन आएगी, इस पे स्टार्ट पे क्लिक करना है आपको। जैसे आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे यू कैन सी यहाँ पे आपके पास में लिख के आया था कि सीडी से बूट करना, तो आपने एंटर कर देना तुरंत और ये आपका जो है इंस्टॉलेशन चालू हो गया, राइट। तो यू कैन सी यहाँ पे आपके पास में जो बिल्कुल रियल सर्वर्स हैं उसी की तरह से पूरा इंस्टॉलेशन हो रहा है। यहां पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, हमने इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहां पे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो यहां पे आपका जो सेटअप है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो ये क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम आपका Windows Server है तो उसी हिसाब से आपको जो है टाइम लगेगा। तो यहां पे आपके पास में कई सारे ऑप्शंस हैं, हमें करना है यहां पे डेस्कटॉप एक्सपीरियंस, बिकॉज अगर आप यहां पे स्टैंडर्ड इवैल्यूएशन करते हैं तो वहां पे हमें जो है डेस्कटॉप का एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। हमें चाहिए डेस्कटॉप एक्सपीरियंस, हम यहां पे करते हैं जो कि हम लोग रियल एनवायरनमेंट्स के अंदर करते हैं। तो हम यहां पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहां पे आपको एक्सेप्ट करना है लाइसेंस, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहां पर दो ऑप्शंस होते हैं, एक तो अपग्रेड होता है, एक आपका कस्टम होता है। तो आपको कस्टम पे जाना है। यहां पर यू कैन सी आपका हार्ड डिस्क जो है वो यहां पे एलोकेटेड है, ठीक है। और आपको ये सेलेक्ट करना, अगर आपके पास में मल्टीपल होते हैं तो आपको सेलेक्ट करना पड़ता है कि किसमें आपको इंस्टॉलेशन करना है, राइट। तो आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक करें। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यू कैन सी आपका इंस्टॉलेशन जो है वो रेडी हो चुका है, कॉपी हो चुकी हैं सारी फाइल्स। अभी आपके पास में यहाँ पे थोड़ा सा ये टाइम लगेगा, राइट। ये जैसे जैसे कंप्लीट होगा one percent, two percent, three percent करके कंप्लीट करेगा, राइट। तो इसको जो है हम कंप्लीट होने देते हैं, तो काफी फास्ट हो ही रहा है, बट ये आपका टाइम लेगा because it is a server. So तब जब तक ये आपका पूरा टास्क परफॉर्म हो रहा है तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो जैसे ये कंप्लीट होता है फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
टेन परसेंट हो चुका है। तो इसी तरह से आपको भी करना है, बट आपके पास में ये सारी लैब्स वगैरह करने के लिए रैम का होना जरूरी है, सीपीयू का होना जरूरी है। तो आप I three या आई फाइव कोई भी प्रोसेसर ले सकते हो, राइट। I three में भी हो जाएगा। रैम के लिए अगर आपके पास में फोर जी बी है तो दिक्कत होगी, बिकॉज आपका खुद का सिस्टम जो है कंप्यूटर का वो भी इस्तेमाल कर रहा है रैम को, और साथ ही साथ जो है आपके जो ये वर्चुअल टेक्नोलॉजी है ये भी इस्तेमाल करेगी, तो आपके पास में फोर जी बी में से रैम बचती नहीं है। तो आप जो है मिनिमम आपके पास में एट जी बी तो होनी ही चाहिए अगर आप एक या दो सर्वर चलाना चाहते हैं, या एक सर्वर या कोई एक कंप्यूटर चलाना चाहते हैं, इतने के लिए आपको एट जी बी तो चाहिए चाहिए। लेकिन आप अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आपके पास में जो है से फॉर एग्जांपल सोलह जी बी तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है। आपके पास में सोलह जी बी होगी तो आप आसानी से सारे प्रैक्टिकल्स जो है बहुत आसानी से आराम से कंप्लीट कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, राइट। तो ये जो है आपके पास सामने you can see thirty eight percent, thirty nine percent हो, इसी तरह से पूरा आपका बढ़ते जाएगा। और बिल्कुल जैसे आपके पास में एक्चुअल सर्वर्स के अंदर आपके पास में टाइम लगता है, वैसे ही यहां पर भी पूरा step by step आपको एक्चुअल में पूरा इंस्टॉलेशन करके दिखा रहा हूं, सो that कि आपको कहीं पे कोई दिक्कत ना आए। कहीं के कुछ एरर्स आ जाते हैं कि कहीं पे कोई एरर आ रहा है, कुछ आ रहा है, तो अगर आपको भी कोई एरर आ रहा है तो आप लोग जो है स्क्रीनशॉट लेके जो हमारा जो एलएमएस पैनल है उसके अंदर आपके पास में पर्टिकुलर जो भी आपका लेक्चर की जो रिकॉर्डिंग है उस रिकॉर्डिंग के क्यू एंड ए सेशन पे जाके जो है आप उसको अपना जो एरर आ रहा है उसको बता सकते हैं, वहां पे स्क्रीनशॉट्स वगैरह ऐड करके डाल सकते हैं, सो that कि मैं या मेरी जो टेक्निकल टीम है वो आपके जो इश्यूज हैं टेक्निकली वो आपके रेक्टिफाई कर सकते हैं। या फिर जो हमारे वेनसडे को हमारा जो क्यू एंड ए सेशंस होगा, क्यू एंड ए सेशंस की जो लाइव लाइव क्लासेस होती हैं वेनसडे वाले दिन, तो वो जो है आप उसके अंदर ज्वाइन करके अपने सिस्टम्स को रेडी रखें पहले से। और अगर आपका कुछ ऐसे है तो आपको जो है मैं लाइव लेके आपका सिस्टम एक बार बता दूंगा कि क्या इश्यूज हैं, कैसे आपको रेक्टिफाई वगैरह करना है, तो आपको वहां पे भी रेक्टिफिकेशन जो है आपके सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। तो आपको जो है सारी चीज़ें ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आपको जो प्रेफर करना है आप वो प्रेफर कर सकते हैं। आपको जल्दी चाहिए तो आप जो है पर्टिकुलर जैसे आ, ये लेक्चर है, इस लेक्चर के जो क्यू एन ए सेशन है, जब एल एम एस के अंदर इसकी रिकॉर्डिंग जो आपके पास में अवेलेबल है तो उसके क्यू एन ए सेशन में चले जाएं, क्यू एन ए सेशन के अंदर जाके आप उसको जो है अपना क्वेश्चन विद स्क्रीनशॉट या आपका पूरा जो एरर आ रहा है आप उसको टाइप करके जो है सबमिट कर सकते हैं, सो that कि हमारे एंड से जो भी आपके कमेंट्स हैं वो आपको या फिर आपके क्वेश्चंस हैं उसको एड्रेस किया जा सके। तो ये सेवेंटी परसेंट हो चुका है, तो थोड़ा सा और टाइम लेगा और उसके बाद जो हमारा ये सर्वर जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद मैं फिर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम जो हमारे दूसरे कंप्यूटर्स हैं, दूसरे हमारे नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, उनको कैसे इंस्टॉल करना है वो मैं बता दूंगा। अगर आप आईएसओ के हिसाब से करते हैं तो आपको सेम प्रोसेस के अंदर इस्तेमाल करना है, बिकॉज मैंने आपको ओवीए फाइल करने बोला था डाउनलोड, ताकि जो है वहाँ पे हमें रेडीमेड हार्ड डिस्क मिल जाते हैं पहले से प्री कॉन्फ़िगर्ड, ये काम हमें करने की जरूरत नहीं होती। पर हमें सीधा करना क्या है, डायरेक्टली उसको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करके उसको मैप करना है, मैप करते से हमारा सिस्टम जो है डायरेक्टली चालू हो जाता है। तो ये हमें जो है दिक्कत नहीं आती है वहाँ पे। तो ये जो है आपको जरा ध्यान रखना है। तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से उसको इंस्टॉल करना है। तो आपका जो लैब का जो सेटअप है वो इसी पूरे लेक्चर के अंदर जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा, और सो that कि नेक्स्ट लेक्चर से जो है हम लोग प्रैक्टिकल्स वगैरह जो अपने स्टार्ट कर सकें, और इंक्लूडिंग नेटवर्क अडेप्टर जो है वो भी मैं आपको इसी लेक्चर के अंदर ही पूरे कंप्लीट कर दूंगा, सो that कि जो नेटवर्क अडेप्टर के आपके आ, समझ रहे हैं, जो तीन तरह के मैंने नेटवर्क अडेप्टर बताए वो भी हम आज के लेक्चर में कवर कर लेंगे। तो आपका वो भी जो डाउट है या कुछ चीज़ें आपको क्रिएट करनी है नेटवर्क अडेप्टर्स वगैरह वो कैसे है करना है, ये सारी चीज़ें जो बेसिक लैब से रिलेटेड है वो आज इसी लेक्चर के अंदर जो है हम लोग कवर अप कर लेंगे। तो you can see यहाँ पे पूरा हंड्रेड परसेंट हो गया है और अभी ये फिनिशिंग पे आ चुका है। और जैसे ये फिनिशिंग पे आएगा, जैसे हमारे रियल सर्वर्स वगैरह रीबूट करते हैं, सिस्टम रीबूट करते हैं एक बार इंस्टॉलेशन पे, तो ये भी आपको जो है रीबूट करने के लिए आप you can see यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं या फिर ये वेट कर सकते हैं, जो भी आपको प्रेफर्ड है। मैं यहाँ पे रीस्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये जो है हमारा you can see आपका जो सर्वर है वो अभी रीस्टार्ट हो रहा है, है ना। और रीस्टार्ट होके ये हमारा डायरेक्टली हमें विंडोज़ का जो मेन जो सेटअप्स होती हैं, जो आपके से for example user ID passwords वगैरह जो आपको सेट करने हैं, उसको सेटअप करने के लिए हमें यहाँ पूरी स्क्रीन दे देगा। और उसको कंप्लीट करने के बाद में जो है हमारा ये सर्वर जो है वो रेडी हो गया। तो आपको यहाँ पे इसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग, जैसे हमने ये कर रहे हैं, इसी प्रोसेस के तरह से आपको मिनिमम तीन सर्वर्स पहले से रेडी रखने हैं। चारों तीनों आपको एक साथ यूज नहीं करने अभी, आपको सिर्फ उनको इसी तरह से इंस्टॉल करके रख लेना है, राइट। सो इंस्टॉल इसलिए बिकॉज आगे जो हमारे पास लैब्स आने वाली हैं उसके अंदर हम मल्टीपल सर्वर्स के साथ में आपस में कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करेंगे, सो that कि हम जो है अपने सारे जो प्रैक्टिकल लैब्स हैं उसको बिल्कुल रियल एनवायरनमेंट के हिसाब से जो है कवर अप कर सकें, राइट। सो ये जो है आपका पूरा तैयार हो रहा है, you can see getting ready device, और बहुत ही जल्द हमें यहाँ पे स्क्रीन जो है देखने को मिल जाएगी। और थोड़ा सा वेट करते हैं बिकॉज एज आई सेड कि ये बिल्कुल रियल ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, ऐसा नहीं है कि कहीं पर डमी दिए गए हैं हमें। और ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ माइक्रोसॉफ्ट से हमने इसको डाउनलोड किया हुआ है, so it will take some time. और रियल सर्वर्स की तरह ही पूरा इंस्टॉलेशन हो रहा है, यू कैन सी यहाँ पे। सो ये हमारे पास अभी बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो इतना टाइम तो हमें रियल सर्वर्स में भी लगता है जब हम इंस्टॉल करते हैं। तो एक बार ये कंप्लीट हो जाए फिर हम आगे बढ़ते हैं। और अगर कोई भी आपके कुछ डाउट्स हैं और आई वुड से कि आप, I am sure कि स्टार्टिंग के अंदर तो मैंने आप लोगों को बता रखा है कि आपको अपनी नोटबुक रेडी रखनी है, राइट। और आज से जो है आप लोग अपना एक नोटबुक के अंदर टॉपिक डाल लें mcsa का, और mcsa के अंदर आपको जितने भी डाउट्स हैं वो उसी सेक्शन के अंदर जो है लिखते चले जाएं, सो that कि जब भी हमारी वेडनेसडे की क्लास होगी वहां पे आपके जो लाइव डाउट्स हैं वो आपके मैं क्लियर कर सकूं।
अगर आपके पास नोट नहीं रहेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे, क्वेश्चन ही नहीं पूछ पाएंगे। अगर आपके पास में सारे नोट्स पहले डाउट्स जो आपके साथ हाथों हाथ आप नोट करते चलेंगे तो आप डाउट सेशन क्लास के अंदर जो है बिल्कुल सारे क्वेश्चन आंसर जो है आपके बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं आएगा आपको। सो यू कैन सी यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक स्क्रीन आ गई है, तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। एज I said कि रियल सर्वर्स की तरह पूरा काम करता है, तो ये भी आपके रियल सर्वर के बेस के ऊपर ही आ, काम करता है। थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको भी रेडी होने में, और तुरंत ही हमें यहाँ पर जो है तो अभी जैसे ही इसका प्रोसेस कंप्लीट होगा तो हमें यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा आपको जो आपके सेटअप वगैरह करने के लिए। सो यू कैन सी यहाँ पे स्क्रीन आ चुकी है, तो इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं और इसमें अपना सेटअप करते हैं। यूजर नेम ये रहा आपका एडमिनिस्ट्रेटर, और पासवर्ड आपको डालना है, तो मैं पासवर्ड मेरा डाल लेता हूँ जो मुझे यहाँ पे रखना है। तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देता हूँ और जो भी आपका पासवर्ड है वो आप डाल लें। इसी तरह से आपको कंफर्म पासवर्ड करना है और एक बार आप यहाँ से चेक कर सकते हैं अपना पासवर्ड बराबर है कि नहीं। उसके बाद आपको फिनिश पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे तो नाउ यू कैन सी आपका जो सर्वर है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, राइट। यहाँ पर यू कैन सी अगर हम रियल सर्वर्स हैं तो वहां पे हम लोग फिजिकल सर्वर्स हैं उनके ऊपर में हम कंट्रोल ऑल्ट डिलीट प्रेस करते हैं टू अनलॉक दिस. लेकिन अगर हम यहां पर करेंगे तो हमारा जो खुद का जो सिस्टम का जो टास्क बार है वो यहां पर आ जाएगा। तो यहां पर आपको क्या करना है, ऑल्ट कंट्रोल और एंड की प्रेस करनी है। ऑल्ट डिलीट की जगह पे एंड की प्रेस करनी है वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर, सो दैट कि आप उसको अनलॉक कर सकें। तो यहां पे आपको डालना है अपना यूजर नेम और पासवर्ड, और सॉरी पासवर्ड मैंने गलत डाल दिया। तो यहां पर आपको जो अपना जो भी आपने पासवर्ड डाला है वो डालने के बाद जैसे ही आप यहां पे इसमें आगे बढ़ेंगे तो नाउ यू कैन सी हमारा जो सर्वर है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसका जो इंस्टॉलेशन है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, राइट। अभी क्योंकि फर्स्ट टाइम ये आपका जो है इंस्टॉलेशन कंप्लीट हुआ है तो डेफिनेटली यहाँ पे यूजर की प्रोफाइल क्रिएट करी जाएगी। जो फर्स्ट एनवायरनमेंट है सर्वर का वो यहाँ पर क्रिएट करा जाएगा और क्रिएट करने के बाद में अभी हमें यहाँ पे पूरा एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा। यू कैन सी आपके सामने जो है बिल्कुल सर्वर की जो आपके पास में रियल सर्वर्स की जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है, राइट। तो अभी जो है यहाँ पे हमें जो सर्वर मैनेजर जो कि एक कोर होता है सर्वर्स के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है that is the server manager, जिसके अंदर हम एक्टिव डायरेक्टरी जो एक बहुत ही प्राइमरी फीचर्स होता है, कोर फीचर होता है सर्वर्स का, वो हम यहाँ पे जो है पूरा काम करने के लिए हम सर्वर मैनेजर का इस्तेमाल करते हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे सर्वर मैनेजर का एनवायरनमेंट भी पूरा रेडी हो रहा है और जैसे ये रेडी हो जाएगा तो हमारा जो सिस्टम है, जो हमारा जो सर्वर है वो बिल्कुल रेडी है यूज करने के लिए। तो नाउ यू कैन सी इसके अंदर कोई भी फीचर अभी तक इंस्टॉल्ड नहीं है, बिल्कुल फ्रेश सर्वर है।
राइट। अभी क्योंकि ये हमारा बिल्कुल फ्रेश सर्वर है, तो अब अगर इसके अंदर आप इसका एक चेक पॉइंट बना के रखना चाहते हो सो that कि अगर आपको कभी भी फ्रेश सर्वर की जरूरत पड़े तो आप यहां तक जो है वापस इसको रिस्टोर कर सको। इसके लिए आपको इसको मिनिमाइज करना है। यहां पर यू कैन सी अभी इसका कोई चेक पॉइंट नहीं बना है, तो आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है और यहां पे क्रिएट चेक पॉइंट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहां पे क्रिएट क्लिक करेंगे तो यू कैन सी यहां पे लिख के आ गया क्रिएटिंग चेक पॉइंट। अब ये चेक पॉइंट को आगे की यूटिलाइजेशन कैसे करना है, इसका कैसे इस्तेमाल करते हैं वो आपको समझ में आएगा। बट अभी यू कैन सी यहाँ पे आपका चेक पॉइंट बन के आज की डेट और टाइम वगैरह सारी चीजें आ जाती हैं। आप इसको जो है रिन्यू कर लें। यहाँ पे रिन्यू करके मैं यहाँ पे कर देता हूँ, से फॉर एग्जांपल फ्रेश इंस्टॉलेशन। ये मेरा तरीका है, आप लोग अपने हिसाब से जो भी रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। ये हमारा जो है, अब जब भी मुझे फ्रेश सर्वर की रिक्वायरमेंट होगी जिसके अंदर कोई फीचर इंस्टॉल नहीं होना चाहिए, तो मैं इस चेक पॉइंट का जो है इस्तेमाल कर सकता हूं, राइट। तो ये मेरा सर्वर जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसको शट डाउन करना है तो यू कैन सी यहाँ पे हम डायरेक्टली जिस तरह से शट डाउन करते हैं बाकी सर्वर्स को, वैसे हम इसको भी शट डाउन कर सकते हैं। कंटिन्यू कर देते हैं, ये आपका शटिंग डाउन पे चला गया, राइट। तो ये आपकी स्टॉपिंग सर्विस और ये आपका जो तुरंत अभी सर्वर जो है वो शट डाउन हो जाएगा। तो हम इसको जो है बंद कर देते हैं। तो यहां पर यू कैन सी आपके पास में जब शटडाउन पूरा कंप्लीट हो जाएगा टास्क, तो ये आपका स्टॉप हो गया, ये आपका ऑफ हो गया। अब आपका ये सर्वर जो है वो बिल्कुल ऑफ पोजीशन पे आ गया। अब इसके बाद जो है हमें क्या करना है, दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम जो नॉर्मल कंप्यूटर्स है वो चाहिए। तो यहां पर जो है मेरे पास में डी ड्राइव के अंदर हाइपर we जो मैंने यहाँ पे हाइपर we के लिए लगा रखा है, तो यू कैन सी यहाँ पे मेरे पास विंडोज 7 भी है और 10 का मैंने आईएसओ डाउनलोड करा है। आईएसओ मैंने बता दिया कैसे आपको इंस्टॉल करना है, लेकिन अगर आप विंडोज 10 का आईएसओ कर रहे हैं तो आपको जनरेशन 1 सेलेक्ट करना है, 2 नहीं करना है, बिकॉज दैट इज नॉर्मल आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। इतना डिफरेंस है। अभी आपको मैं यहाँ पे जो मेरे पास में वर्चुअल हार्ड डिस्क है विंडोज 7 का, वो मैं यहाँ पे इसको जिप में डाउनलोड करा था, तो इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, राइट। तो ये थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे इसको करने में। तो यू कैन सी यहाँ पे विंडोज 7 का जो है वो मेरे पास ऑलरेडी रेडीमेड यहाँ पे मिल जाएगा। अब इसको जो हमें हार्ड डिस्क डाउनलोड करते हैं तो उसको किस तरह से हम लोग मैप करते हैं अपने इस हाइपर we के अंदर, ये मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, राइट। तो ये यू कैन सी यहाँ पे आपके पास में पूरा रेडी होते जा रहा है। अगर विंडोज 10 का आप यहाँ पे ओवीए डाउनलोड करते हैं तो उसके अंदर भी इसी तरह से आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। जैसी एडवांस टेक्नोलॉजी होगी उतना ही आपके पास में ज़्यादा लगेगा टाइम। तो विंडोज़ 10 आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। सेकंड मेथड बताने जा रहा हूँ विंडोज़ 7 के साथ में, बट विंडोज़ 10 या कोई 8 है या जो भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Even you can use.